चलिए अब रुख करते हैं यतिन की तरफ और बात होगी HAL की। स्टॉक आज खुलने के साथ ही भाग रहा है, UBS ने कवरेज शुरू किया है। क्यों है बुलिश अब इन लेवल्स पर UBS? यतिन बताइए।
आ, तो HAL यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स की बात करें तो आज के सत्र में दो लाख करोड़ का मार्केट कैप इस कंपनी ने क्रॉस कर दिया है और मोर इंपॉर्टेंटली पीएम मोदी जब तेजस एयरक्राफ्ट में बैठे थे उस डेट से आज तक 35 परसेंट का रिटर्न और इस साल 140 परसेंट का रिटर्न कंपनी ने दिया है। UBS की आज एक इनिशिएटिंग कवरेज रिपोर्ट आई है HAL पे, टारगेट है तीन हजार छह सौ रुपए और UBS को लगता है कि यहां से कंपनी की रेवेन्यूज में लगभग 16 परसेंट की ग्रोथ और प्रॉफिट में लगभग 20 परसेंट की ग्रोथ यहां से मुमकिन है। ऑर्डर बुक जो है खास करके तेजस एयरक्राफ्ट की, उसके वजह से करंट ऑर्डर बुक जो एफ आई ट्वेंटी थ्री में थी वहां से एफ आई ट्वेंटी सिक्स में ऑर्डर बुक लगभग तीन गुना बड़ी हो जाएगी, जिसके कारण ग्रोथ की विजिबिलिटी बहुत बढ़िया हो जाएगी और शायद इसीलिए defence sector को लेके और HAL को लेके UBS काफी बुलिश है।
H U L, H A L को लेकर दरअसल UBS काफ़ी बुलिश आता हुआ और यहाँ पर सॉलिड टारगेट्स आ रहे हैं 3600 के, स्टॉक 3000 के ऊपर कर रहा है ट्रेड। चलिए वक्त हो रहा है एक छोटे से ब्रेक का। स्टॉक आपके सामने HAL का स्क्रीन पर दिख रहा है। ब्रेक के बाद ऑफ कोर्स आपके लिए लेकर आएंगे कमोडिटी का पूरा एक्शन, लेकिन ध्यान दीजिए एफएनओ गुरुकुल की शानदार सफलता के बाद CNBC Awaaz आप ही के लिए खास एफएनओ गुरुकुल सीजन टू लेकर आ रहा है। आ, आपको शानदार यहाँ पर टिप्स मिलेंगे, ट्रेनिंग आइडियाज मिलेंगी। तो डेट्स चेंज हो रही हैं 10 और 11 फरवरी के बीच अब ये वेबिनार खास आपके लिए आयोजित किया जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, बस लॉग ऑन कीजिए या स्कैन कीजिए ये क्यूआर कोड और रजिस्टर कीजिए फटाफट से।